कि यह स्टुडेंट्स क्लास ट्री एन नसु वक्बुक सॉलुशन्स और आज चुके हैं हम अपनी लास्ट चैप्टर पर जो कि है लेसन नंबर टैन आर एन्वार्मेंट बचो आपको सारी वीडियो कैसी लगी आप मुझे जरूर बताईएगा ठीक है और उसके बाद मैं आपको पता है वैसे एन्वार्मेंट क्या होता है वो होता है जिसमें आप रहते हो, आपकी आबो हवा, आपकी सॉयल, एयर, वाटर, लेविंग बेंग्स, all the things around you constitute your environment, ठीक है, अब शुरू करते हैं, यहाँ पर हमें एक साइकल दिखाई है, इसके बारे में स्टडी करेंगे, जब हम ब्रीथ करते हैं, तो हम प्लांट से ऑक्स बाद वो oxygen रिलीज करते हैं, जो कि human beings के लिए बहुत जरूरी होती है, इसलिए ही कहा जाता है कि plant bore and mound trees, ठीक है, air is all around us, moving, air is called wind, जो बहने वाली हवा होती है, उसे wind कहते है, और प्यारी wind को जो हमें अच्छी लगती है, ठंडी होती है, उसे breeze कहते हैं, और जब हवा बहुत तुफानी हो जाती है, तो वो से storm कहते हैं, जरूर नहीं होता, storm गरम हो, बट वो भयंका रूप होता है, air का, wind का, air content gases, air के अंदर बहुत सरी gas mix होती हैं, जो कि होती है, oxygen, carbon dioxide, nitrogen, water vapor, हलकी सी नमी, dust, smoke and germs, यह सब mix होते हैं, कोरोना के टाम में आपने देखा ही था, air से ही लो करते हैं, सारे plants, animals, oxygen को बीद करते हैं, और carbon dioxide बहार निकारते हैं, और यही carbon dioxide plants ले लेते हैं अपने अंदर food बनाने के लिए दिन में, ठीक है, water, इसके बार में, water के बार में पढ़ते हैं, आप सब को water की कितनी requirement होती है, water cycle है हमारे atmosphere में operate करती है, continuously moves between water bodies, atmosphere and land and this is called water cycle, water is very important for life on earth, आप सब को होता है, all living things need water, we use water for drinking, cooking, washing, etc, water exists in three forms, three forms में होता है, जैसे कि liquid form में किस चीज में होता है, river में, lake में, आप सब ने दिखा है, पानी में आप गए हो, gas form में होता है, water vapor के form में, जो हमें दिखता नहीं है, और solid form में होता है, जैसे पहाड़ों पर, वाष्णों देवी बगएरा कभी गए हो, तो माता snow जैसे पड़ी रती है, ठीके, water एक, दूसरे, एक state से अपने state change कर सकता है, heating करने पर, या cooling करने पर, जैसे अगर आपने ice को आपने heat करा, तो वो पानी बन जाएगा, पानी को फिर आप cool करोगे, तो फिर वो ठंडा करके, उसको water vapor मे बना देगी, water gets heated by sun and rises up, अब जो water cycle है, वो क्या होता है, जैसे यहाँ पर पानी है समुझ में, इस पे sun की raise पड़ी, तो वो यहाँ से गरम होकर, evaporation करके, उपर चला जाएगा, और वहाँ पर वो बादल बना देगा, और वो यह बादल जब थंडे हो जाते हैं, तो उसमें से water droplets जो है, पानी बादलों में से गेदन लगती है, रेन की form में, और रेन वाटर से फिर से यह river pond जो है, वो भर जाते हैं, तो यह होती है, water cycle जो की atmosphere में operate करती है, earth is made up of rocks, आपने देखा है, earth में कितने सारे पत्थर है, और rocks are made up of one or more minerals, such rocks are very hard like granite, और इस तरीके की पत्थर बहुत hard होते हैं, जैसे की granite होता है, some are very soft like talc, और कुछ बहुत soft भी होते हैं, जैसे की talc, ठीक है, earth is made, earth rocks break into small particles under the effect of sun, water and wind, and atmospheric pressure होता है, और natural things होती है, जैसे की water, wind और sun की light की जैसे, जो rock है वो break हो जाता है, soil contains humus, soil के अंदर humus होता है, gravel होता है, stones होती है, sand होती है, clay होती है, humus makes the soil more productive, और इसकी वज़े से soil जो है, वो जादा productive हो जाती है, clayey soil, जो clayey soil होती है, रेती ली मिट्टी, used to make pots, जिससे आपके गमले बने होंगे, has large amount of clay, उसमें clay जादा होती है, sandy soil has lots of sand, और इसी तरीके की sandy soil में sand बहुत होती है, and loam is a mixture of sand and clay, plants grow where in loamy soil, और loamy soil ने बहुते बहुती अच्छे उगते हैं, fine, इन सब बातों को आप याद भी रखोगे, weather is a condition of air, condition of air जैसे monsoon आता है, summer आती है, monsoon आता है, फिर दिवाली के दिन में आप देखते हैं, फिर से weather change होने लगता है, फिर winter आ जाता है, यही सब कुछ weather होता है, five type के season होते हैं, summer season, winter season, spring, autumn, monsoon, monsoon, monsoon गो rainy season में कहते हैं, pollution क्या है, जब atmosphere में कुछ dust particles, smoke वगएरा mix हो जाती है, factories की निकलावा धुआ वगएरा mix हो जाता है, और वो pollute हो जाती है, तो वो pollution कहलाता है, polluted air and water can be harmful for the plants and animals, और यही सब कुछ plants और animals के लिए बहुत ही harmful होते हैं, ठीक है, अब practice questions solve करेंगे, इसी से related सारे questions आएंगे, आगर समझ में आया हो, फिर से बार-बार वीडियो चला कर आप धियान से सुन सकते हो, ठीक है, question number one, plant take in X and animals take in Y during breathing, select the correct option, plants क्या लेते हैं और animals क्या लेते हैं, oxygen और animals भी oxygen लेते हैं, second है carbon dioxide और carbon dioxide, carbon dioxide और oxygen तो इसमें जो correct option है, both plants and animals take in oxygen and give out carbon dioxide during breathing, the correct option is during the process of evaporation, evaporation होता है, जब पानी lakes, rivers में से उपर आस्मान में जाता है, water in dash state changes to dash, water liquid होता है और कौन सी form में change हो जाता है, gas की form में change हो जाता है, अगर आप boil भी करो एक बरतन में आप पानी लेकर गरम करने चड़ाओ, तो वह liquid होता है, थोड़ी दिन में भापण के सारा उड़ जाता है, ठीक है, आगे चालते है, on cold winter morning, we see droplets of water on grass and leaves, सुबह सुमें ओस बहुत होती है, this is cold वह कहलाती है, dew, dew drops माने ओस की मून दे, ठीक है, mineral X is used to make talcum fodder, while mineral Y is used to make pencil leads, ठीक है, अच्छा, select the correct option and correctly identify, अब उन्हें बोल दिया, X जो है, वो talc हो गया, और आपकी जो pencil की lead होती है, वो कौन सी होती है, वो होती है, graphite की, so correct option है आपर A, talc and graphite, ठीक है, आगे चलते हैं, which of the following is not an agent of weathering, weathering होता है, जब हवाओ का, बारिश का, और sun की raise का असर होता है, तो इन में से कौन उसका नहीं है part, wind है, water भी है, heat भी है, सारे हैं इसमें तो none of these, rocks break into smaller particles under the effect of किस वज़े से होता है, rock, rock break, temperature change yes, water yes, wind yes, all of these is the correct answer, select the symbol that indicates the weather in which we need to wear both the items shown, यह gumboots और यह raincoat हमें कौन से weather में भेनने पड़ते हैं, जब बहुत बारिश होती है, उससे बशने के लिए, the correct option is the B part, the given graph, shows the temperature of water as it is heated, the period from x to y shows, x से y तक का stagnant period यह क्या शो करता है, यह शो करता है, boiling point मतलब इतना boil हो चुका है, इस से जादा वो boil नहीं होगा, so it's a stagnant fate, it shows the boiling point of the given graph, अब अपको पता boiling point है, कितना boiling point होता है, 100 degree Celsius पानी इतने degree पे maximum boil हो पाता है, the given figure shows a cycle of change, अच्छा, in state of water, what are x, y, z, हाँ, तो यह इसकी different forms होंगी, कया क्या बनेगा जब water को, यहां से shoot करते हैं चलो, जब water को आपने heat किया, तो x में वो क्या बनेगा, 님이 hi a stream बन जाएग, steam को आप फिर थंडा करोगे, तो फिर वो water बन जाएगगः, water को फिर आप cool करोगे तो फिर वो ice बन जाएगी, आइस को हीट करोगे तो फिर वाटर बन जाएगा तो सही सही हम यहाँ पर दिख रहे हैं स्टीम तो पता ही होगा आपको भाप होती है तो करेक्ट ऑप्शन इस दा डी पार्ट टैन्थ पर चलते हैं प्रचेश को ही हैं वाइट पॉलन पर प्रोच प्रचेश व क्या रहा है इस नहीं होगे तो यह लोग ब्रीथ कैसे करेंगे तो करेक्ट ऑप्शन थी पार्ट इंविच अप्व टवल पॉल्ट पॉल्स फोल्स ग्रोल पल्से कौन से में अच्छी वो करती हैं पल्से होती है दाले कौन से उसमें अच्छा है मैसूस करती है ग्रो होती है लोमी सोयल में हम इशाद रखिए पल्से ग्रो वैल इन लोमी सोयल select the option which on unscrambling gives the name of the type of soil that has a lot of space between its particles and is found on seashore किस तरीके की होती है पहले इसको अन्सक्रामबल करेंगे यह है लोमी सोयल यह है ह्यूमस यह सेंडी और यह है क्लेई अब अब बताओ सी समझर के किनारे पर कौन सी जाधा अच्छी होती है कौन सी जाधा सेंड होती है न सेंडी है थर्टीन पर चाते है ना बाबा चौक से कोई नहीं बनता रॉंग इस सी पार्ट मैंस दो कॉलंब्स और फिट तू इस एक से करेक्ट आप्शन्स पोटीन पर हम पहुंच चुके है नॉइस पॉल्यूशन किस से होता है नॉइस पॉल्यूशन होता है अननेसेसरी ब्लॉइंग और फॉन्स ठीक है इर पॉल्यूशन किस से होता है फैक्टरी चिम्नी इससे होता है टेश्च अ बाथिंग इन बेवर्ज एक्सक्तव hack से इससे भी होता है तो करेक्ट ऑप्शन हमें यहां पर सी मिल गया है 15th है दा डियाग्राम बिलो शोज दा सेंपल अव स्टिकी टेप्स एंड वर लेफ्ट विद यह स्टिकी सर्फेसेश एक्सपोस्टो एर डिफरेंट लोकेशन्स इस इस ठीक है स्टिकी टेप्स हैं वह स्टिकी सर्फेस इस पर जब एर के कॉंडेक्ट में आते हैं तो कैसे करेंगे फ्रॉम दा एमाउंट ऑफ डॉस्ट स्टक और स्टिकी सर्फेस सेलेक्ट एरिया विच हैसा मैक्जिमम मिनिमम लेवल ओफ एर पॉलुशन आप भी बताओ मिनिमम लियर पॉलुशन कि इसमें होगी सबसे कम इसमें चपकी है सबसे ज़्यादे इसमें सबसे कम इसमें तो सबसे कम किसमें होई इसी में तो ही न में ऑफ सब से कम पॉलुशन यहां दिख रहा है यहां जादा दिख रहा है यहां थोड़ा कम दिख रहा है इसी के साथ हम आ चुके हैं अचीवर्स सेक्शन पे अनामिका लुक थ्री ट्रोस इच कंटेनी इक्वल अमांट ऑफ सोयल टेकिन फॉम डिफरेंट लोकेशन अनामिका पूर 500 ml of water gently on to the soil in each row her observation after 30 minutes is shown in the given चीख उसने भर दिया तीन कंटेनर में और फिर उसने डाल दिया 500 ml of पानी और वो नहोंने सब अबसॉब कर लिया according to the observation which row contains the soil that is most likely to be found in the base of the pond pond area में कौन सी तरीकी की soil मिलती है इन में से कौन सी तरीकी की soil होगी जो कम water absorb करेगी वो होगी तो कम water किसने absorb पर आए सबसे ज़्यदा water किसमें दिख रहा है आपको सबसे ज़्यदा water हमें दिख रहा है ए पार्ट में तो यह होगी वो तो इसका option आ रहा है है यहाँ पर डीज्द करेक्ट option हेर क्लेइस होगी दिंपी हैस टेकेन अन एंप्टी बॉटल एंड फिक्स अ डिफलेटेड बालून ओन इट्स माउथ उसने एक बलून लगा दिया खाली बुतल में शी प्लेस्ट बॉटल इन अ कंटेनर फिल्ड विद होट वॉटर फिर उसने होट वॉटर वाले पर लगा दिया आप्टर सम्टाइम दा बलून गेट्स इंफलेटेड एस चोन कुछ दिर बाद बलून फूल जाएगा वाट कुड बी देरवाद बलून फूल जाएगा वा जब एर गरम हो जाती है तो वो एक्सपैंड होती और उपर की तरफ उड़ती है फ्यूम उपर की तरफ उड़ती है न एटीन पर चलते हैं थ्री आदेंटिकल कंटेनर एक्स वाइजएड और फिल्ट सेम अमांट ऑफ टेप टैप वाटर बोलिंग वाटर और आइस रस्पेक्टिवली एक्स में तो डाल दिया हमने टैप वाटर वाइम डाल दिया हमने गरम पानी और जैट में डाल दिया हमने आइस क्यूब्स विच फॉलिंग ग्राफ शून दा टैंप्रेचर चेंज नीच कंटेनर कैसे पता चलेगा आपको एटीन का बीस दा करेक्ट ऑप्शन विकॉज और कि एक्स जो है वो एक डाप वाटर से एंशी कोई चीन नहीं आएगा ठीक है और वाई जो है वह फिल्ड है बोलिग वटर तेमप्रेचर हाई हो गरमी तो होगा ना और जेट जो है वो फिलकरी है आइस से तो इसका तेमप्रेचर जो है वो गिर जाएगा तो आपको सामने आंसर खुदी मिल गया है हाँ पर आगी चलते हैं दे गिवन ग्रैफ प्रोवाइट इंफरमेशन अबाउट लेवल ओफ नॉइज इंडिपरें सिचुएशन जो नॉइज होती है वो किस प्रकार की होती है इसमें दिख़्ा है बीच ओफ दे फॉलिंग सिनेरियो कें क्रिएट अ लेवल ओफ नॉइज एज इंडिकेटेड ओन ग्राफ किस तरीके की यहाँ पर लेटर एक्स ऑन ग्राफ चोज मैक्जिमम नॉइज विच कैन बी क्रिएट बाइद प्लें टेकिंग उफ सबसे जादा यहां पर यहां पर देको यह वाली इसका मतलब है जब प्लें टेक आफ करता है तो सबसे भहनकर आवाज होती है दे ग्रेक्ट ऑप्शन इस दए पाट चलती वीच वीच अप प्लेंग इस नॉट हीड़न इन इन गिवन वर्ड ग्रिप इट इस अ फटल टाइप अफ कॉम्पोनेंट यह कॉम देखिये है हुमस जो की मुझे यहाँ दिख रहा है हुमस हुमस यह रहा थर्ड इस फोर्ड मुझे यहाँ पर नहीं मिला है वह है इसमें कन्फियूज मत हो जाना ब्रॉट का मतलब होता है सूख पड़ जाने याने की बारिश बिलकुल भी नहीं होना तो जो आप्शन मुझे नहीं मिला है यहाँ पर वह है दी तो बेटा यह था था नसो वक्बुक का सॉल्यूशन आप मैंने आपको बैस से बैस पड़ाया होगा और मैंने आपको हेल्प करी होगी वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देंगे आए वांट यू तो बीद अचीवर आफ एनसो अल दा वैरी बेस बैस बैस विशस पर यह ब्राइट केरि अल थालकर कर दो खूड़ायाद कर दूप सारह दो लोगाँ वीज वीजूशन आपको हेल्ड मैंने आपको लोगगार आपकोर आपको वीज़गा होगा यारू तो दीज़गा अलिज़गा कर दो दूब हूशन